Hello Friends, मैं Gayatri how to make में आप सभी का स्वागत करती हूँ और आज आपसे शेयर कर रही हूँ नवरात्रि स्पेशल फरहाली रेसिपीज़ जो मैंने एक ही बैटर से तीन तरह से बनाई हैं। आप लोग को मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा ताकि नए वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोग को मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमें लेना है वन बाउल मोरधन, वन बाउल ही साबूदाना, दोनों को मैंने भिगो के रख दिया था दो घंटे। थोड़े से पीनट्स लेना है, रोस्टेड पीनट है, जीरा लेना है हाफ टी स्पून, सौंफ लेना है हाफ टी स्पून, धनिया पत्ती और हरी मिर्ची। यहाँ पर फरहाली नमक लेना है। सबसे पहले हम मिक्सर का पॉट लेंगे और भीगे हुए मोरधन और साबूदाने को इसमें एकदम बारीक पेस्ट तैयार करने के लिए डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने साबूदाना डाल दिया है, मोरधन भी डाल देंगे इसके अंदर। पानी बिल्कुल निकाल लेंगे इसका, ज़रूरत के हिसाब से पानी बाद में डालेंगे। इसी के साथ इसमें मैं डालूँगी पीनट्स। तो ये रोस्टेड पीनट है, इनको मैंने सेक के पहले ही रख लिया था। और इसमें डालेंगे सौंफ, जीरा और धनिया पत्ती, हरी मिर्ची, इन सभी को डाल के और इसमें हम इसको एकदम बारीक पेस्ट तैयार कर लेंगे, बिल्कुल फाइन पेस्ट तैयार करना है इसका। तो यहाँ देखिए इस तरह से इसका पेस्ट तैयार हो चुका है। इसको निकाल लेंगे हम किसी बाउल में। तो यहाँ पर पूरा पेस्ट मैं बाउल में निकाल ली हूँ। इसमें हम डालेंगे अब दही। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक छोटा बाउल, यानी कि हाफ बाउल मैंने दही लिया है। दही डाल के इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद अगर आप चाहो तो इसमें दही की क्वांटिटी बढ़ा सकते हो। ये देखिए बस इतना ही थिक रखना है हमें इसे। अब इसे रख देते हैं एक साइड। और यहाँ पर मैंने लिया है ये इडली का सांचा, इसे मैं तेल से ग्रीस कर रही हूँ। आप चाहो तो दूसरा कोई बर्तन ले सकते हो या तो फिर कटोरी में भी बना सकते हो। तो इस तरह से मैंने इसे ग्रीस कर लिया है तेल से। और यहाँ पर ये एक एक चम्मच और एक या हाफ चम्मच इसमें डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने इसमें डाल लिया है इसको। इन सभी को डाल तो यहाँ सभी सांचे भर दिए अच्छे से मैंने। यहाँ पर पानी भी बॉईल हो गया है अच्छे से, पानी बॉईल होने के लिए रख दिया था। तो इन सांचों को इसके अंदर रख देंगे और बफने देंगे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक अच्छे से बफने देंगे इनको। तो ये ढक दिया है मैंने। यहाँ पर पेन गरम करने के लिए रख दिया है। तो मैं जो वो बफ रहे हैं जब तक मैं आपको दूसरी तरीके से बता रही हूँ बनाना। तो थोड़ा सा तेल डाला है पेन पे और गर्म होने देंगे, चारों तरफ तेल को फैला देंगे। तो यहाँ पर एक ही घोल से तीन तरह की रेसिपी बता रही हूँ आपको बनाना है। देखिए इस तरह से इसको फैलाएंगे हम, एक या दो चम्मच डाल के इस तरह से इसको कटलेट जैसा फैला देंगे। और फ्लेम को मीडियम रखना है, हाई पे नहीं रखना है, नहीं तो ये कच्चे रह जाएंगे अंदर से। तो इस तरह से इनको डाल के और चारों तरफ से इनको तेल से इस तरह से करके और फ्राई करना है।
यहाँ पर इनको मैं डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ, आप चाहो तो डीप फ्राई भी कर सकते हो, लेकिन कम तेल में बहुत अच्छी रेसिपी बनके तैयार हो जाती है। अभी फास्ट में ज़्यादा तेल भी नहीं अच्छा लगता है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से इनको मैं फ्राई कर रही हूँ। जितने पेन में आए उतने आप बना सकते हो। तो मैंने जगह करके एक और डाल दिया था और ये फ्राई हो गए हैं तो पलट देती हूँ मैं इनको। तो इस तरह से आपको इनको ध्यान से पलटना है, एक के ऊपर एक आएगा तो ये इस तरह से मतलब बिगड़ जाएँगे। तो ये देखिए इस तरह से मैं इनको पलट रही हूँ। थोड़े से अच्छे से फ्राई होंगे ना तभी अच्छे से पलटने में आएँगे ये। और यहाँ पर इन सबको इस तरह से दोनों साइड से लाइट गोल्डन हम फ्राई कर लेंगे क्रिस्पी, और मीडियम फ्लेम पे इनको फ्राई करेंगे तो देखिए tasty tasty crispy crispy cutlet बन के तैयार हो चुके हैं। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा है, ना ज़्यादा ऑयल लगा है, तो इनको निकाल लेते हैं हम। तो एक रेसिपी तो मैंने आपके साथ ये वाली शेयर करी है, एक मैंने आपको इडली वाली रेसिपी शेयर करी है। तो ये इडली वाली भी तैयार हो गई, इनको निकाल लिया मैंने, इनको ठंडा होने देंगे, इसके बाद इसके में से निकालेंगे, गरम-गरम नहीं निकलेंगे, ये चिपक जाएँगे। तो यहाँ ठंडे हो गए थे तो मैंने इनको निकाल ली हैं। देखिए इस तरह से कितनी सॉफ्ट और बहुत ही अच्छी बनी है। आप चाहो तो इसे इस तरह से भी दही से खा सकते हो, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा फ्राई करूँगी। तो यहाँ पर मैं इन सभी इडलियों को फ्राई कर लेती हूँ। तो यहाँ पर ये आप चाहो तो इसे डार्क गोल्डन फ्राई कर सकते हो, क्रिस्पी फ्राई कर सकते हो, लेकिन मैं इसे हल्का ही फ्राई करूँगी क्योंकि इसे चाट बनाना है मुझे। तो यहाँ पर देखिए इनको निकाल लिया है मैंने और यहाँ पर ये प्लेटिंग कर लेते हैं। आप चाहो तो इसे चटनी के साथ खा सकते हो या फिर दही के साथ खा सकते हो। तो मैं इसे दही के साथ सर्व कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने जमा दिया है इन्हें और इसके ऊपर डाल देती हूँ दही। तो यहाँ पर ये मीठा दही नहीं है, आप चाहो तो मीठा दही ले सकते हो। इसके ऊपर डालूंगी मैं जीरा पाउडर, काली मिर्ची पाउडर और आप चाहो तो लाल मिर्ची पाउडर डाल सकते हो। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डालूंगी नमक, थोड़ा सा धनिया पत्ती, आप चाहो तो टमाटर भी डाल सकते हो। बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करके टमाटर डाल के और सर्व करिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर ये एक रेसिपी तैयार हो चुकी है। इसी के साथ मैं आपके साथ एक और रेसिपी शेयर कर रही हूँ, वो भी बहुत टेस्टी और फटाफट बन के तैयार हो जाती है। तो देखिए ये टेस्टी टेस्टी एकदम चाट वाला स्टाइल में इडली बन के तैयार हो चुकी है। तो इसे गर्म गर्म सर्व करिए, गर्म गर्म बहुत अच्छी लगती है। यहाँ पर ये तीसरी रेसिपी है जो मैंने छोटे छोटे पकौड़े के रूप में तोड़ दी है। तो ये है वही घोल से बनी हुई पकौड़ियाँ हैं, बहुत ही क्रिस्पी बनी थी, बहुत ही अच्छी लगी थी ये वाली के जो पकौड़ियाँ हैं। तो आप इस तरह से भी इन्हें बना सकते हो। तो एक ही घोल से यहाँ पर तीन रेसिपी बन के तैयार हो चुकी है। आपको जो अच्छी लगती है वो बना के खाइए फ़रहाल में, और बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है। तो ये देखिए, तो ये रेसिपी आप लोग को मेरी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़्यादा शेयर, लाइक और चैनल पे आए पहली बार तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, घर में रहिए, सेफ रहिए।